पूरा पेपर पड़ने के बाद उन्होंने पेपर अटेम्ट किया, अटेम्ट करने के बाद पहले वो सवाल उठाए जो उन्हें आते थे, एक बहुत ही हाई फर्स लुक आक्यूरसी के साथ उन्होंने पेपर दिया, फिर उन्हों questions पे आये जो उन्हें नहीं आते थे इतने अच्छे से और revision के लिए समय छोड़ा, अदवैत स्रीधर को अगर आप देखे, 267 marks लाने वाले अदवैत स्रीधर question paper तो attempt करा, बट 41 मिनट उन सवालों पे लगाए जो attempt ही नहीं करे, तो उनका actual score 2 गंटे और 19 मिनट मे आया, बाकी समय सारे paper का waste हुआ, इसी तरफ से 41 मिनट अगर आप लगाए paper के ओपर, यही टाइम उन सवालों पे लगाए जाए जो आपने करे हैं, तो निश्चत ही आपका score बढ़ेगा, यह सिरफ behavior का खेल है, इसमें knowledge का कोई भी role नहीं है, ओमकार सदरंगनी जो 89 marks लेके इस टेस्ट में 75 से 105 के score पर जाता है थे, केवल और केवल अपने behavior को change करके, ओमकार की देखिये, problem यह थी, कि वो 3 घंटे कक बैट नहीं पाते थे, उनका stamina नहीं बनता थे, यह gap देखिये उनके attempt में, वो निरंतर paper दे दे कर, दे दे कर उनने अपना stamina बढ़ाया, और तो और अगर आप उनके wasted attempts देखें, careless mistakes, तो आप देखेंगे, कि तुक्के बाजी में, जल्बाजी में questions करें, उन्होंने 25 सेकंड लगाये, किसी question में 13 सेकंड लगाये, यह सारे बहुत tough questions थे, IIT level के questions थे, और 2-2 second के अंदर उनने paper attempt किया, हम मानते ही नहीं, कि यह ओमकार की ability का reflection है कि यह ओमकार की असली मेहनत का हल है, 15 नंबर उन्होंने अपनी carelessness की वरा से गवा दिये, अगर वो 15 नंबर उनके total में जोड़े जाते, तो 105 का score बनता, जो वाकई, 2 हकते बाद होने वाले उनके जेइमेंस के paper में, उनके final marks थे, महस test taking skills को improve करके, बच्चे का score बढ़ सकता ह करके बाद हाओए लिए कर दोने का कर दोड़े लिएर.